हेलो एवरीवन, आज हम आपके लाए हैं ब्रेड की बिल्कुल न्यू रेसिपी, जिसमें हम बिल्कुल भी ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो आशा करूँगी कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आएगा तो एक लाइक हमें ज़रूर दीजिएगा और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हमने ना यहाँ ब्रेड ले लिया है और ब्रेड मैंने यहाँ चार लिए हैं, मीडियम साइज़ के ब्रेड है मेरे। इसे किसी कटोरी या किसी गिलास की सहायता से ना गोल गोल काट लेंगे। तो जिस भी साइज़ में आप काटना चाहते हैं, अगर आपके पास छोटे गिलास है तो छोटे साइज़ में भी आप इसे काट सकते हैं। मैंने इसे गोल गोल स्लाइस में काट लिया है। तो नाश्ता मैं यहाँ कम बना रही हूँ फ्रेंड्स, तो इसलिए मैंने सिर्फ चार ब्रेड का इस्तेमाल किया है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए गोल गोल काटने से ना लुक वाइज बहुत सुंदर दिखाई देता है। नाश्ता हमारा बहुत ही मज़ेदार बनने वाला है। तो सभी को हम ऐसे करके कर लेंगे और फिर बनाएंगे हम इसका नाश्ता। तो फ्रेंड्स, अगर आप नमकीन की रेसिपी देखना चाहते हैं या नाश्ते की रेसिपी देखना चाहते हैं या पापड़ की देखना चाहते हैं तो चैनल को चेकआउट ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत सारी रेसिपी मिल जाएगी। चारों को हमने काट लिया है गोल गोल शेप में। अगर कुछ ब्रेड आपके बीच में से फटे हुए हैं यानी कि टूटे हुए हैं तब भी चलेगा। तो यहाँ हमने ले लिए हैं बेसन और नमक डाल दिया है इसमें। और अब डालेंगे थोड़ा सा इसमें हम मसाले वगैरह डालेंगे, जैसे एक जीरा पाउडर हल्का सा डालेंगे यानी कि कम मात्रा में। फिर चिली फ्लेक्स, कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा हींग डालेंगे क्योंकि बेसन है, और अजवाइन डालेंगे। और अब क्या करेंगे, इन सब चीज़ों को हम मिला लेंगे। बेसन की मात्रा को हमें बहुत कम रखना है फ्रेंड्स, क्योंकि हम यहाँ कम नाश्ता बनाने जा रहे हैं। तो अब क्या पानी डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक घोल तैयार करेंगे। घोल हमें ठीक से चाहिए, जैसे हम भजिया बनाते हैं उस टाइप के लिए हमें घोल चाहिए। तो अभी आप देखिएगा कि हमने कैसा तैयार किया है। ये देखिए इस तरह से है। तो अभी क्या करेंगे हम, इसको मिलाने के बाद इसमें ना डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ प्याज, धनिया। धनिया डाल के हमने इसे मिला लिया है। और अब क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हम प्याज। तो प्याज को क्या करेंगे, लंबे लंबे स्लाइस में काट लेंगे या फिर आप बारीक बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप bread pakoda खाए हैं तो आप अलग तरीके से बनाए होंगे, जिसे हम पूरा बेसन में डिप करते हैं और फिर तलते हैं। तो आज का जो हम नाश्ता लेके आए हैं, बहुत ही कम तेल में, दो चम्मच तेल में आप नाश्ते को रेडी कर सकते हैं। तो हेल्थी भी होगा और टेस्टी भी होगा और स्वाद इसका बहुत मज़ेदार आता है। बिल्कुल भी आपको नहीं लगेगा कि कहीं से ये कच्चा है। प्याज डाल के हमने इसे अच्छे से मिला लिया है ताकि प्याज इसमें अच्छे से मिल जाए। और ये देखिए इस तरह से हमारा घोल तैयार होना चाहिए। इधर हमने लिए है एक आलू लिया है मैंने उबला हुआ, जो मीडियम साइज़ का था, उसमें हल्के से प्याज काट के डाल दिए हैं, हरी धनिया डाल दी है, नमक डाल देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और फिर डालेंगे इसमें हम, आप यहाँ पर जैसे हरी मिर्च होती है ना, बारीक काट कर वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने नहीं डाला है, लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। इन सब चीज़ों को मिला के उसका एक हम तैयार कर लेंगे मसाला। और अब लिए हमने जो गोल गोल ब्रेड काटे थे, उसमें चम्मच की सहायता से हम आलू के मसाले को ऐसे लगाएँगे। ऐसा लगाना है कि हमें चारों तरफ़ अच्छे से ये फैल जाए। जैसे हम बर्गर बनाते हैं ना तो उसमें भी हम ऐसे ही करते हैं, फैला लेते हैं और bread pakoda बनाते हैं, तब भी हम ऐसे ही करते हैं। लेकिन ब्रेड पकौड़े को हम तल कर बनाते हैं और ये आज हम जो बहुत ही कम तेल में बनाने वाले हैं, दो चम्मच तेल के इस्तेमाल में हमारा नाश्ता रेडी हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आप अपने हिसाब से भर सकते हैं, कितना मतलब साइज़ चाहिए आपको, थोड़ा ज़्यादा भरना है तो ज़्यादा भर सकते हैं। अब दूसरे को पकड़ेंगे और इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और हाथों से थोड़ा सा दबा लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे दूसरे को भी हमें करना है। तो दोनों को मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे करना है, ऐसे पकड़ना है। और ब्रेड अगर आपका कोई भी ब्रेड हो, अगर बीच में से टूटा भी है तब भी चलेगा, क्योंकि हम फ्राई तो कर नहीं रहे हैं, बहुत ही कम तेल में रेडी कर रहे हैं, तो फटने का तो निकलने का चांस नहीं होगा। तो देखिए दोनों को ऐसे कर लिया है। और अब जो अभी हमने बेसन का घोल बना के रखा था, उसको क्या करेंगे हम, इसमें डिप नहीं करेंगे, इसे अच्छे से पहले किनारे के हिस्से को दबाते हुए बीच में ले आएँगे और अब चम्मच की सहायता से क्या करेंगे, इसके ऊपर हम फैला लेंगे। तो जो जो ब्रेड पकोड़े का तरीका है फ्रेंड्स, बिल्कुल नया है। अगर आप कई बार हम सैंडविच भी ऐसे ही बनाते हैं, अगर हमें बनाना होता है तो कम तेल में, तो अगर आप ब्रेड पकौड़े तला हुआ नहीं खाना चाहते हैं तो इस तरीके से भी बना सकते हैं।
तो बहुत
बहुत ही कम तेल में और बहुत हेल्थी नाश्ता बन के रेडी होगा। ये देखिए इस तरह से फैला लेना है हमें चारों तरफ और ये देखिए बिल्कुल रेडी है हमारा यहाँ पर ये। तो दूसरे को भी हमें ऐसे ही रेडी कर लेना है और फिर आएँगे हम इसको गैस की तरफ, यानी कि फ्राई तो करेंगे नहीं, दो ही चम्मच तेल में इसको हम रेडी करेंगे। तो देखिए दूसरा को भी आपने ऐसे ही करना है और इसमें भी ऐसे ही कर लेना है। तो इसलिए जो बेसन का घोल हम रेडी करेंगे थोड़ा सा हिसाब से कीजिएगा कि अगर कितना ब्रेड में लग रहा है, बच भी जाएगा तो क्या हुआ, उसमें आलू प्याज की भजिया बना लीजिए, तल तुल के रेडी हो जाएगा। तो देखिए ऐसे फैला के हमें रेडी कर लेना है। ये जो नाश्ता है बहुत ही कम तेल में रेडी होता है और बहुत ही टेस्टी भी बनता है। कभी आपने नहीं बनाया है तो ज़रूर बना के देखिएगा। यहाँ हमने जो पैन लिया है लगभग इसमें दो ही चम्मच तेल डाला है, चारों तरफ इसे फैला लेंगे और जितना पैन में आता है उतना नहीं डालेंगे, उससे कम डालेंगे, क्योंकि पलटने में हमको बहुत इजी पड़े, इसलिए थोड़ा यहाँ पर तीन आ सकते थे फ्रेंड्स, लेकिन मैंने दो ही डाले हैं क्योंकि पलटते समय हमें कोई भी परेशानी ना हो, इसलिए थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए ही डालिएगा।
अब हमने पहले चेक किया है कि ये पलट पा रहा है कि नहीं। देखिए हल्का हल्का सा ब्राउन हो चुका था, तो इसलिए थोड़ा सा देखते हुए कीजिएगा, मतलब रखते हुए छोड़ के मत चले जाइएगा, नहीं तो फिर नीचे से जल जाएगा। इसलिए कम तेल में कर रहे हैं ना, तो थोड़ा सा उलट पुलट कर कर अच्छे से सेकते हुए इसे रेडी करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फिर हम इसको पलटेंगे, थोड़ा सा कलर सा इसका ब्राउन सा आ जाए और फिर हम इसे निकालेंगे। तो है ना बहुत ही अच्छा सा नाश्ता फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार नाश्ता है, तो ट्राई करने ज़रूर बनता है। और हमने जो इसमें मसाले वगैरह ऐड किए हैं, बहुत ही बेसिक मसाले ऐड किए हैं। चटपटा तीखा बनाना चाहते हैं तो आप इसको साथ में चटनी बना सकते हैं तीखी, उसके साथ भी आप इसे खा सकते हैं। तो देखिए यहाँ उलट पुलट कर कर हमने बिल्कुल नाश्ते को रेडी कर लिया है। तो ब्रेड का ये नाश्ता थोड़ा सा अलग ढंग का है, तो आशा करूँगी कि आपको ये नाश्ता पसंद आया होगा। तो इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और यहाँ पर ये हो चुका है, तो हमने इसे क्या किया है, केचप के साथ सर्व किया है फ्रेंड्स। आप इसको चटनी के साथ भी खा सकते हैं अगर तीखा चटपटा खाना पसंद करते हैं तो। तो यहाँ मेरे दो ही बने हैं क्योंकि चार ब्रेड थे। जब भी आपके पास कम ब्रेड बच जाए तो आप ये नाश्ता बनाकर खा सकते हैं, क्योंकि तेल भी ज़्यादा नहीं लगता है और नाश्ता बहुत हेल्थी और टेस्टी भी बनता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। जब तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतने कीमती समय हमें दिया। ऊपर से मैंने इसके ऊपर नारियल का बुरादा डाल दिया है, जिससे इसका लुक और ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है और खाने में टेस्टी भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।